पिताजी की तबीयत अचानक बिगड़ी, जबलपुर के डॉक्टर्स ने हाथ खड़े कर दिए। रातों रात लेके नागपुर भागना पड़ा। पंद्रह साल से सुन रहा हूँ, जबलपुर में बेहतर इलाज की सुविधा मिलेगी। सुना है आम जनता को एम्स में सस्ता इलाज मिलता है। एम्स भी भोपाल चला गया। मैं पूछता हूँ, जबलपुर में एम्स क्यों नहीं खुला? बहुत सोचने पर समझ आया, सिर्फ एक ही चीज़ की कमी है, एक काबिल सांसद की। और हमारे सांसद तो हर बात पर यह कहते हैं कि ये हमारा विषय ही नहीं है। क्या जबलपुर के लोगों को अच्छे इलाज का अधिकार नहीं है? आखिर हम कब तक अच्छे इलाज के लिए दूसरे शहर भागते रहेंगे? बस अब बहुत हुआ। मेरा वोट उसको जो जबलपुर में बेहतर इलाज की सुविधा लाएगा। मेरा वोट पंडित Vivek Tankha को।